Hello friends, welcome to my channel Maverick Guru. Friends, NEET 2024 result से रिलेटेड जो क्वेरीज थी, paper leak, grace marks, discrepancies से रिलेटेड जो भी क्वेरीज थी उसका NTA ने अपनी तरफ से जवाब देने की कोशिश की है। एक एफएक्यू रिलीज़ किया हुआ है, वो आप देख सकते हैं। यहाँ पे 30 से ऊपर क्वेश्चंस हैं। हालांकि इसमें 15 से ज़्यादा ऐसे क्वेश्चन हैं जिनका आंसर आपको पहले ही पता है, क्योंकि बुकलेट में भी वो क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे, उनके आंसर्स मिल जाएंगे। NEET कैसे कंडक्ट कराया जाता है, NTA का काम क्या है, NEET कब कंडक्ट कराया गया, कितने मीडियम में कंडक्ट कराया गया, कौन-कौन सी लैंग्वेज में, कितने सेंटर्स थे, कितने स्टूडेंट पार्टिसिपेट हुए, ये सारे क्वेश्चंस का जवाब आपको पता है। यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस पूछे गए हैं जो ऑलरेडी NTA ने 4 या 5 दिन पहले आपको रिप्लाई किया था। उस पे मैंने वीडियो बनाया था कि ग्रेस मार्क्स प्रोवाइड करने का क्राइटेरिया क्या है, ऑलरेडी आंसर्ड है, यहाँ पर भी आंसर किया है। 720 आउट ऑफ 720 मार्क्स पाने वाले कितने ऐसे बच्चे हैं जो डायरेक्ट 720 आउट 720 मार्क्स पा रहे हैं। कुछ ऐसे बच्चे थे जो फिजिक्स में 2 ऑप्शन की वजह से 720 आउट ऑफ 720 पा रहे हैं। क्या ऐसे, ऐसे कितने बच्चे हैं जो कि, अ, ग्रेस मार्क्स लेके 720 आउट ऑफ 720 पा रहे हैं। सारी डिटेल यहाँ पे दी हुई है। यहाँ पे सबसे ये सारी डिटेल आपको पहले ही पता है कि हम सीसीटीवी माध्यम से, अ, सारा डेटा चेक कर रहे हैं, हमारे तरफ से कोई भी डिस्क्रिपेंसीज नहीं हुई हैं, पूरी सेंसिटिविटी इसकी बरकरार है, NTA का ये कहना है। और साथ ही साथ जो एक सवाल ज़्यादा सर्कुलेट होता था कि पटना में और गुजरात में चीटिंग हुई है, पेपर पाए गए हैं, स्टूडेंट को रटाया गया है, ऐसे जो सवाल आते थे उसका भी जवाब यहाँ पे दिया हुआ है। और ये भी कहा जा रहा था कि पटना पुलिस को कोऑपरेट नहीं कर रहा है, NTA डॉक्यूमेंट्स नहीं दे रहा है, तो यहाँ पे NTA क्लेरिफिकेशन आ गया कि हमने पूरा कोऑपरेशन किया हुआ है, डॉक्यूमेंट्स दिया हुआ है जो भी नीडेड थे। और एक सवाल के जवाब में कि क्या जो ग्रेस मार्क्स मिला हुआ है इसके रिगार्ड रिलेटेड एक कमेटी बनाई गई, तो कमेटी बनाई गई है रिलेटेड टू ग्रेस मार्क्स कि ग्रेस मार्क्स क्या सही है या फिर कम किया जा सकते हैं या री एग्जाम कराया जा सकता है। इससे रिलेटेड 1563 बच्चे ही हैं केवल। NTA का ये भी फाइनल जवाब है कि केवल 1563 ही बच्चे हैं ऐसे जिनको कि ग्रेस मार्क्स मिला हुआ है, इसके अलावा किसी को भी नहीं मिला हुआ है। ये क्लैरिफिकेशन उन्होंने दे दिया है। साथ ही साथ NTA का <clears throat> ये भी कहना है कि हम परीक्षा में जो भी इम्पर्सनेटिव का जो केस आता है या फिर कुछ बच्चे हैं जो ब्लूटूथ डिवाइसेस पाए गए या इस तरह के जो केसेस हैं, कितने बच्चों को डीबार्ड किया गया है एग्ज़ाम के लिए, मीन्स फर्दर एग्ज़ाम नहीं दे सकते हैं। कुछ बच्चे हैं जो दूसरे की जगह पे परीक्षा दे रहे थे, ऐसे बच्चे भी पकड़े गए हैं। इस तरह के जितने केसेस हैं सबको NTA ने यहाँ पे मेंशन किया गया है कि कितने केसेस टोटल हैं जो इस तरह से नकल करते हुए, चीटिंग करते हुए या फिर अनफेयर मीन में पाए गए हैं। ये सारा डिटेल यहाँ पे NTA ने दिया हुआ है। साथ ही साथ NTA ने ये भी कहा है कि हम जो भी इश्यूज़ हैं, चाहे चीटिंग से रिलेटेड हुई, अनफेयर मीन से रिलेटेड इशू हुई, ये सारा केसेस हम देख रहे हैं। कुछ ओ एम आर सीट फटी हुई या फिर कुछ सोशल मीडिया पे ऐसे वीडियोस भी आ रहे हैं जिसमें मार्क्स कम करके वीडियोस सर्कुलेट किए जा रहे हैं या फिर ओ एम आर सीट को फटी हुई बताई जा रही है। तो NTA ने भी इसको क्लैरिफाई कर दिया, हमारी तरफ से ऐसी कोई भी ओ एम आर सीट नहीं दी गई है। इस तरह के अगर प्रूफ दिए जाएंगे तो फिर डिवार्ड कर दिया जाएगा एग्ज़ाम के एग्ज़ाम के लिए फर्दर। NTA के ये भी कहना है क्योंकि NTA अपने ही वेबसाइट से एडमि आपके स्कोर कार्ड को डाउनलोड करने के लिए कहता है। तो कहने का सीधा सीधा मतलब ये NTA यहाँ पे जितने पॉसिबल सवाल थे जो आप मतलब एक नॉर्मल स्टूडेंट पूछ सकता है, बाकी जो केस चल रहा है उसमें क्या होता है इसका नहीं पता कि वहाँ पे किस तरह से क्रॉस क्वेश्चन बनेंगे, लेकिन जो आपके जेन्युइन क्वेश्चंस थे उसका जवाब यहाँ देने की कोशिश की है कि कहाँ पे क्या हुआ, कैसे हुआ, पटना में क्या हुआ या फिर और सेंटर में क्या हुआ, ये सारा उन्होंने यहाँ पे अपनी तरफ से देने की कोशिश की है। देखते हैं कितने सक्सेसफुल होते हैं। बाकी यही सवाल है जो NTA ने जिनके जवाब दिए हुए हैं। That's all.